किसानों के दिल्ली चलो मार्च के बीच कई तरह के सवाल उट रहे हैं मसलन आखिर प्रदर्शन कारी किसानों की मांगे क्या हैं? केंद्री मंत्रियों के साथ वी किसान नेताओं की बैठक बे नतीजा क्यों रह गई? चलिए एक एक करके इन सवालों का जवाब तलाशते हैं सबसे पहले प्रदर्शन में शामिल किसान मजदूर संगहर्श समिती के सरवन सिंग पंडेर को सुनिए वो बता रहे हैं कि उनकी मांगे आखिर हैं क्या? पंडेर ने ये भी कहा कि वे सियासी रूप से किसी के पक्षवाले लोग नहीं है किसी के पक्षवाले नहीं है हम किसान मजदूर की वाज उठाने वाले उनके आदमें आपको बता दें कि दिल्ली चलो मार्च रोकने के लिए सुमवार को किसान नेताओं के साथ केंद्री मंत्रियों की बैठक भी हुई मगर इस बैठक से किसान नेता संतुष्ट नहीं हुए ऐसा क्यों है इस बारे में ये पक्ष सामने आया है आज हम पूरे भारत के शमक्ष अपनी वारता रखना चाहते हैं पि हमने भरसक कोशिश की कल की मीटिंग में पि कोई ना कोई इस तरह का निरनाय हो जाए जिस से हम जो सरकार से टकरा से बचे और कुस हमें मिले जिसकी हमें आशा थी हम आशा करके ही भरोसा करके ही पांस घंटे मीटिक में बैठे रहे हमने उनके समक्ष हर्याना की पोजीशन रखी पि हर्याना को आपने बिलकुल कश्मीर की वैली बना दिया है आप हर्याना में हर गाओं में पुलिस भेज रहे हैं हर्याना के हर गाओं ने water cannon भेजे हैं आपने हर्याना के हर गाओं में पटवारी जा रहे हैं हर्याना के हर गाम के किसान नाग ञाँ को रिष्तेदारों को तंक किया जा जारा आ पका बेटा कर रहा कि बड़ा उसे करने नहीं देंगे आपका बेटा डिग्री स्थेसे निकाल को और आपके पासबोड रद कर देंगे तो इस तरह की अन तरह की पड़तारना अधिक से अधिक है जिस तरह का भी हम कहलें अधिक से अधिक है और देखिए आप पंजाब हर्याना किसे भारत के दो राज नहीं ऐसे लगता है यह इंटरनेशनल बॉर्डर बन गए हैं तो हमें जो नजर आ रहा है अब हमें मीडिया बोलता था आप रोड रोकते हैं इससे लोगों को तकलीफ होती हम हम तो का आज भी नहीं कह रहे हैं तो सरकार ने स्वैम रोड रोक रखी है पिछले दो तीन दिन से और जो वो दिखा रहे हैं कॉंक्रीट की दस्तस पूट उची उगाते हैं उसको देश का पेट भरते हैं और इन्होंने हमारे लिए जो है किलों की फसल है वो हमारे लिए उगा रखी है हमारे सामने हमने तो मंत्री महोदे से कहा आपने महराष्टर में जुल्म किया आप मद्रपरदेश में 300 लोगों को डिटेन कर लिए आप यह बैंग किसान आरे से टिक्टे लिए थी उनको रेस्ट कर लिया आप इतना कुछ कर रहे हैं फिर भी हम आपसे वारता करने पहुंचे क्यों पहुंचे हम चाहते से मिल बैठ के इस मसले का कोई ना कोई हल हो जाए पर हमें ना तो यह लगा हम मंत्री महोदे प्यूश गोल जी उपर करें मैं बात करूंगा पर कुछ लगा नहीं उसके बाद कुछ हुआ देखे वहां मीटिंग में बैठे बैठे हमारे ट्वीटर हैंडल बंद होगी हम वारता कर रहे हैं फिर भी हम दरवाजा बातचीत का खुला रखेंगे हम आज भी कहते हैं सरकार कोई भी नाउसमेंट क करना चाथा है जो हमने देखा देखें सी बात मत आसान म्हें सब्सक्राद के बारे में सारी वह सब्सक्राइइस करते हैं कुछ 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 फसले तो खरीदी जाती हैं कुछ नहीं करी हमने का आपने कुछ नहीं करना यह जो 23 फसलों का आप नाउस्मेंट कर रहे हैं पूरी कैलकूलेट करके उसके उपर लीगल शोटी करने भी आपकी मंडी में MSP से नीचे बिकेगी नहीं अब फिर बोले के हमारे मुद्दे को डिलेट करना चाहते हैं हमने यह भी बहला मान्योग परधान मंत्री जब 2012 में कंजूमर अफेर कमेटी के चेर पर संथे तो उन्होंने कहा था MSP कानून देंगे उनकी इस बार से और 2018 में तत्कालिन खेती बाड़ी मंत्री सच्चिव की चित्थ है जि किसानों ने जब केस डाला था तो उन्होंने दोनों दोनों पक्सयों को सुनकर सरकार का पक्सी भी सुना जो पीयर डालने वालते उसका पक्सी भी सुना और निरने किया भी MSP से नीचे किसान की फसल ख्रीदी नहीं जाएगी हमने तीने तरक उनके सामने रख दिये पर मंत्री महोदे काकेले हमारे से और दूसरा हमने कहा आपने दो साल पहले चिठी लिखिये में उसमें बोला था सरकार हमारे साथ बैट के मसले काल नहीं करना चाती चाहिए सीटूफिटी के उपर भी उनका कोई न्र नहीं है किसान मजदूर के करज के बारे में बोलने मालूम करना पड़ेगा कितना है भाई यह बैंकों का काम है दस मिनिट का काम है भास सरकार चाहे डेटा पांच चाहर किसान मजदूर का करज माप करेंगे कैसे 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 करना है यह आने वाले समय में पता चल जाएगा तो तो मीटिंग चासी सारी वारता उना मीटिंग में हमने सब कुछ मां बोला है सब कुछ कहा है इस बजा से जब मीटिंग सिरे नहीं लगी तो हमें सब को मिलकर यह दस बजे का बॉडरों की उपर जाने का निरने लेना पड़ा हमारी और से बिलकुल पीसफुल कोई टक्राब नहीं करेंगे सरकार से सरकार गोली मारे लाठी बर जबान भी हमारे हैं इधर भी हमारे हैं ठीक है तो हम पूर पीसफुली पुरामन जंक से यह सब करेंगे जो हमारा निरने हैं दूसरा हम मीडिया से अपील करना जाएंगे भी मारे अक्ष को बिगाड़ा ना जाए ठीक है वो हमारे अक्ष को सहम देश के किसान मजदूर है किसी जो बोला जा रहा है मेडिया में कोई कॉंग्रस को नहीं कोई कॉंग्रस हम में support नहीं करती हम कॉंग्रस को भी उतना दोशी मानते जितना भाज़ पा दोशी है ये नीतियां तो कॉंग्रस लेके आई हैं हम कोई left नहीं है हम जो cpi cpm ने जो बंगाल में राज किया उन्ने बीसो गलतियां की वहां सा पच्छमी बंगाल में कौन सा इं करेंगे चाहे पंजाब और देश के गायक हैं बुद्धी जी भी हैं एनराई भाई हैं चाहे और सिवल सोसाइटी है सबी सिवल सोसाइटी उसमें पत्रकर भाई चाहरा भी आता है वह जरूर इस बड़े अंदोलन में यह हमारा सवाल नहीं हम नहीं कहते हैं 140 करोड देशवा चाहते हैं अगर क्रिशी बच गई तो देश बच जाएगा कर रहे हैं क्या कहेंगे और सब्सक्राइब को परिशानी भी हो रही है सब वहां पर आने जाने में तमाम जो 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 दिल्ली आते हैं कि देखे मैं चंडिगर जाके दो बार किसान संगठनों के साथ बाचित किया और किसान संगठनों को बाचित करते हुए मैंने ये बात बताई कि जितनी मांगे सम्मधित भारत सरकार से जो विशे हो सकता है वो हम कर रहे हैं और उनको बता भी दिया है लेकिन कुछ चीजों में हमें कंसल्टेशन करने की जरूरत पड़ेगी क्योंकि राज्यों के साथ मिल करके हमें इस बात पर आगे चर्चा करने पड़ेगे इसके लिए हमें ये सुनिशित करना चाहिए कि इसका रास्ता क्या क्या होगा और इसके लिए हम कोई एक फोरम ऐसा बनाए जिसमें हम लगातार चर्चा करते रहें और इसका समाधान निकालें ये बात किसानों को समझने के जरूरत है कि किसी किसानों के हीतों की रक्षा हो भारस सरकार प्रतिबद है और उसके साथ साथ जन सामाने को कोई कठिनाई ना हो दोनों ही बातों को जो संगठन है किसान संगठन उनको समझना पड़ेगा किसान के हितों की चिंता हमें जादे रखने हैं कोई राजनीती कर रहा है क्या कर रहा है क्या नहीं कर रहा है इस पर हमें जाना नहीं है हम यह इतना ही कहेंगे कि हम इसा बाचित के लिए तयार है हम इसा डिसकसन करने के लिए तयार है उसका सोलूसन निकालने के लिए जो भी हो सकता है वो सारा कारे करने के लिए हम तयार है बसरते की उसके लिए जो क्योंकि आप सब जानते हैं कि एगरिकल्चर पूरे देश के किसानों के लिए भारत सरकार प्रुटसाहित करती है, कारे करती है, आगे बढ़ाती है, ये बात से ही है लेकिन विशे राज सरकारों का भी है, जहां हमें कंसल्टेशन की जरुबत पड़ेगी, तो सभावी करूप से एक रास्ता तो अपनाना पड़ेगा, एक मैथट तो अपनाना पड़ेगा, जो भी विशे होती है, उन सारे विशेयों के लिए, किस तरीके से, कैसे, क्या, ये पीशे को समझने का तो समय चाहिए, और मैं ये कह रहा हूँ कि आप उस पर बाक्षी करिए, हम उसके लिए तयार है, कल भी उसके पहले भी दो बार हमारी बैठा को चुकी है, और हमने पूरे सकरात्मा करीके से चीजों को लिया, आप तूदा मार्क नहीं है, सरकार का, यही वज़े कि वो दिल्ली कुछ देखें, उन लोगों ने, जैसे ही, हमें सूचना दे हम सोयम चले गए, बाचीत करने के लिए, हम बाचीत करते हैं, वो इसका समाधान, ने तो हम चंडीगड के हो जाते हैं, चंडीगड में लोगो कि बाचीत के माध्यम से इन सारे चीजों को सूल जाया जाया है, उधर दिल्ली में किसानों के प्रिवेश को रोपने के लिए, सीमाओं पर सभी संभव प्रियास किये गए हैं, कि जो फार्मर्स हैं, इनको पीस्फुल तरीके से नेगोशियेट करते हुए, इनको लीगली हम रोकें, और जो आम जन है, जो आप देख रहे हैं, ट्रैफिक प्र पर जा रही है, इनको कम से कम असुविदा हो, इसी के चलते हमने बहुत पुलिस फोर्स मी लगाई है, टेक से कम असय को आप साहिं है, हम लेया सिर्थे भी लात में लिए असी केका सकत्वान्गेज़।